Hi guys welcome back to my channel मैं हूं स्वीटी और आप देख रहे हो SparklingSouls. आज के वीडियो में मैं आपके साथ एक ऐसा रीजन शेयर करने वाली हूं जिससे आपका मैनिफेस्टेशन प्रोसेस खराब हो जाता है। आप इतने पावरफुली अपने प्रोसेस को डन कर रहे हो इसलिए ना ताकि आप अपनी WISH को मैनिफेस्ट कर पाओ, पर जाने अनजाने अगर आप ये गलती कर देते हो तो आप अपने ही प्रोसेस को खराब कर देते हो। सबसे पहले आपको एक बात ध्यान रखने की जरूरत है कि चाहे आप अपनी हेल्थ को ठीक कर रहे हो, अपने बेबी को मैनिफेस्ट कर रहे हो, अपने स्पेसिफिक पर्सन को मैनिफेस्ट कर रहे हो, अच्छे मार्क्स को मैनिफेस्ट कर रहे हो, या कोई भी एक ऐसी चीज़ है जो आप अपनी लाइफ में पाना चाहते हो। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, आपको एक बात समझने की ज़रूरत है कि आप जिन चीज़ों को अपनी लाइफ में अट्रैक्ट कर रहे हैं उसके बारे में आप कोई भी चीज़ें शेयर ना करें। ये बात मैंने आपको पहले भी बताई है, पर आपको एक बात और समझनी है कि जब जब आप जिस WISH को मैनिफेस्ट करें उस WISH से रिलेटेड किसी भी बातचीत में उलझते हो और अपनी WISH के लिए कोई भी नेगेटिव बातें या ऐसी बातों को सुनते रहते हो ना जिससे आपके दिल में ये फीलिंग आती है कि शायद ये चीज़ मुझे मिले ना, शायद मेरी WISH पूरी होना। एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए अगर आप अपनी शादी को मैनिफेस्ट कर रहे हो और बाहर के लोग और बाकी लोग आपसे कह रहे हैं कि अच्छे लड़के नहीं हैं या अच्छी लड़कियां नहीं हैं, आप अपने मार्क्स को मैनिफेस्ट कर रहे हो और आप सुन रहे हो कि बहुत ज़्यादा टेंशन है, इतने मार्क्स लाना तो बहुत मुश्किल है, आप अपनी हेल्थ को ठीक कर रहे हो तो ये सोच रहे हो कि अरे सबकी हेल्थ खराब होती है, बहुत मुश्किल है स्वस्थ रहना। इस तरह की जब आप बातों को सुनते रहते हो ना और अपने बिलीव को बनाते रहते हो तो क्या होता है ना कि जो आप मैनिफेस्ट कर रहे हो, अपने प्रोसेस को डन कर रहे हो, वो पूरा बिलीव आपका हिलता है। ऐसा नहीं हो सकता है कि जो आप अपने WISH के लिए फील कर रहे हो, महसूस कर रहे हो और मांग रहे हो, उन्हीं चीज़ों के लिए आप नेगेटिव बातचीत कर रहे हो या उस कन्वर्सेशन में आप बैठ के उस कन्वर्सेशन का हिस्सा बन रहे हो। जब जब आप ये गलती करते हो ना तब तब आप अपने प्रोसेस को किल करते रहते हो। आपको अपनी WISH से रिलेटेड किसी भी बातचीत में बैठना नहीं है, किसी भी इंसान से कोई भी बातचीत अपनी WISH से रिलेटेड बैठ के नहीं करना। वो इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर वो चीज़ें आपकी लाइफ में आपको मिल चुकी हैं तब आप उन चीज़ों के बारे में बैठ के बातचीत नहीं करोगे, क्योंकि हमारी लाइफ में हम जिन चीज़ों को पा लेते हैं हमारे अंदर एक सुकून आ जाता है और वही सुकून को लेके आपको अपने प्रोसेस में आगे बढ़ते रहना है। आप क्या मैनिफेस्ट कर रहे हो, कौन सा प्रोसेस कर रहे हो, अपने अंदर की कोई भी फीलिंग बाहर वाले लोगों से डिस्कस ना कीजिए। अगर कोई भी ऐसी टेंशन वाला माहौल बन रहा है तो आपको ये पता होना चाहिए कि आपको उस कन्वर्सेशन को कैसे खूबसूरती से किसी दूसरी बात में लगाना है। आपको ये सीखना पड़ेगा कि जिन चीज़ों को आप मांग रहे हो उन चीज़ों पे आपको भरोसा होना चाहिए। उस WISH के लिए बिल्कुल भी एक भी गलत बात अपने अंदर, अपने खुद के अंदर आने नहीं दोगे और अपना मैनिफेस्टेशन प्रोसेस खराब नहीं होने दोगे। सो गाइस, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक आप अपना ध्यान रखिए और खुश रहिए। Bye bye.